सिक्स पॉइंट है हमारा Cleaning the environment. तो ये हमारा किस कैटेगरी में आता है? Friendly microorganism के कैटेगरी में आता है। Cleaning the environment का मतलब है हम आस, जो हमारे microorganism है वो आसपास के वातावरण को कैसे स्वच्छ बनाए रखते हैं। Some microorganism decomposes the organic matter present in dead plants, dead animals and animal waste convert into simple substance which mix up with the soil. तो यहाँ पे होता क्या है, जैसे कि हमारा प्लांट है, अगर वो मर गया तो यहाँ पे क्या होता है, प्लांट के कुछ सेल्स बच जाते हैं जिसमें क्या होता है बैक्टीरिया या Microorganism लग जाते हैं और होता क्या है वो फिर धीरे धीरे मिट्टी में मिल जाता है। मिट्टी में मिलने के बाद वो कुछ ऐसा दिखता है जैसे यहाँ पे फिगर में दिख रहा है, ठीक है। सेम यहाँ पे जो अगर कोई जानवर मर जाता है तो आप देखोगे कुछ दिनों बाद वहाँ पे सिर्फ हड्डी बचती है। तो वहाँ पे होता क्या है, Microorganism लग जाते हैं और उसको क्या करते हैं, एक मिट्टी का शेष बना के रख देते हैं। अब होता क्या है, इसको बनाने से बहुत से फ़ायदे होते हैं, क्योंकि अगर वो ऐसा ना करे तो अगर वो मरा हुआ जानवर वहाँ पे क्या फैलाएगा, मतलब बहुत बुरी स्मेल फैलाएगा और बाकी हमारा हार्मफुल भी, और वहाँ पे बैक्टीरिया भी अलग-अलग तरीके से लगेंगे। तो उस हिसाब से ये क्या करते हैं, हमारी हेल्प करते हैं। इसलिए ये हमारा किस में आता है, Friendly microorganism की कैटेगरी में आता है। अब होता क्या है, ये सिंपल सबस्टेंस में चेंज कर देते हैं। जो हमारे डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक में क्या होता है, नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है, अब वो क्या होता है हमारे सॉइल में मिल जाते हैं। तो ये भी इस तरह से हेल्प करते हैं। सेकेंड पॉइंट है हमारा, since microorganism decomposes the harmful and smelly dead remains of plants and animal waste into harmless material. तो इसने बोला Microorganism क्या करते हैं, यहाँ पे जो डिकम्पोज होते हैं, जैसे कि जो हमारा जानवर मर जाते हैं तो उसमें क्या होता है, हमारी स्मेली बहुत बुरी बदबू आती है, तो वो क्या करते हैं उसको हार्मलेस, मतलब जो नुकसान ना पहुँचाए उस मटेरियल में क्या करते हैं, ये चेंज कर देते हैं। क्योंकि कुछ दिनों बाद वहाँ पे क्या होता है, बैक्टीरिया लगने से वो सारा ख़त्म हो जाता है और वहाँ पे कोई बदबू आएगी नहीं, ठीक है। अब थर्ड पॉइंट है हमारा, microorganism also helps in recycling the nutrients in nature which can be further used by green plant. तो यहाँ पे क्या होता है, Microorganism क्या करते हैं, जैसे कि यहाँ पे कोई डेड डिकेइंग मटेरियल है, प्लांट रेसिड्यूज़ है, अगर उसका कोई शीश बच गया तो यहाँ पे Microorganism लगने से ये क्या होता है, ऐसे कुछ चेंज कर देते हैं। और इसमें क्या होता है, प्लांट में या कोई डेड डिकेइंग जो जानवर होते हैं उसमें क्या होता है, नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। तो जब वहाँ पे Microorganism लगते हैं तो वो क्या होता है, सॉइल में मिल जाते हैं और मिट्टी में मिलने से वहाँ पे नाइट्रोजन क्या होता है, वहाँ पे मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से वहाँ पे ग्रीन प्लांट को उगने में काफ़ी हेल्प मिलती है। तो यहाँ पे यही बताया गया है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।